बच्चों, आप लोगों के बहुत सारे मैसेजेस मेरे पास आ रहे हैं कि सर कॉपी Rechecking जो प्रोसेस होता है वो कैसा होता है, उसमें Marks बढ़ते हैं कि नहीं बढ़ते हैं, कॉपी Rechecking करवाना चाहिए कि नहीं करवाना चाहिए, फ़ायदे होते हैं कि नहीं होते हैं। तो देखो बच्चों, मैं एक शॉर्ट में बता दूं, फ़ायदा तो निश्चित रूप से होता है, लेकिन उसके कुछ डिमेरिट्स भी हैं। ठीक है, आपको पता है सीबीएसई ने सर्कुलर जारी कर दिया है, मैंने आपको कल एक डिटेल वीडियो दिया था, देख लेना अगर नहीं देखा है तो। और उसमें मैंने आपको बताया है कि भाई आ, बिल्कुल कॉपी Rechecking Process, देखो एक पहला बात मैं आपको बता देता हूं, दो पॉइंट्स हैं। पहला, आप कॉपी Rechecking Process के लिए जाओगे कि नहीं जाओगे। अगर आपको लगता है, ध्यान से सुनना, अगर आपको लगता है कि भाई आपने पेपर अच्छा दिया था, आपके Marks ज़्यादा आने चाहिए और आपको Marks कम मिले हैं, तो डेफिनेटली आप इतने कॉन्फिडेंट हो तो आपको कॉपी Rechecking के लिए जाना चाहिए। हाँ, यहाँ पे एक मैटर ज़रूर है कि पर सब्जेक्ट फाइव हंड्रेड रुपीज़ है, तो पैसा तो बहुत ज़्यादा लग रहा है, नेचुरल सी बात है, आ, लेकिन ये आपका कॉन्फिडेंस के ऊपर में है कि आपने पेपर कैसे दिया था। सेकंड बात कि इसमें Marks का क्या होता है, देखो सेकंड Marks, सेकंड पॉइंट बता देता हूं आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपका Marks बढ़ा तब तो ठीक है, वो आपको नया मार्कशीट मिलेगा, लेकिन अगर एक नंबर भी घटा तो भी आपको नया मार्कशीट मिलेगा। So think about this thing.